हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज के इस वीडियो में बात करते हैं नाखूनों के स्वास्थ्य के बारे में और नाखून में जो परिवर्तन आता है उसका मतलब क्या है। नाखून के ऊपर लाइन का बनना स्वास्थ्य के लिए इंडिकेटर का काम करता है कि शरीर में कोई अव्यवस्था चल रही है। तो जैसा फिगर में दिख रहा है, देखिए फिगर में पूरी लाइन बनी है, सीधी सीधी लाइन बनी है। नाखून देखकर कई बीमारियों के बारे में पता किया जा सकता है। यूँ आप समझ लीजिए कि शरीर में कोई भी परिवर्तन अगर हो रहा है तो आप उसको नज़रअंदाज न करें, चाहे नाखून का परिवर्तन हो या फिर किसी और भाग का। तो देखिए जो लाइन बनी है, सीधी सीधी लाइन बनी है, अगर वो सफ़ेद है तो हल्की सफ़ेद लाइन का मतलब क्या है कि आपको न्यूट्रिशन की कमी है। आप न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट लें, ऐसे भोज्य पदार्थ लें जिसमें न्यूट्रिशन मल्टीविटामिन अधिक मात्रा में हो। अगर वही लाइन सफ़ेद हो की जगह पे लाल हो गई है ना, तो लाल लाइन का मतलब है कि शरीर में कहीं अंदरूनी चोट लगी है, कहीं पे अल्सर हो सकता है, कहीं पे घाव हो सकता है, कहीं पे पस बन सकता है। तो इस तरह की समस्याएं आ सकती हैं निकट भविष्य में। तो लाल लाइन का मतलब अंदरूनी चोट है और नीले लाइन का मतलब है हाई ब्लड प्रेशर की समस्या आपको निकट भविष्य में होने वाली है। तो इस तरह से लाइन का मतलब है कि शरीर में कुछ अव्यवस्था चल रही है, उसी का इंडिकेशन आता है नाखूनों पर। तो इस तरह से अगर जामुनी लाइन बन गई है, जामुनी कलर की लाइन बन गई, तो इसका मतलब फेफड़ों या लीवर से संबंधित आपको कोई बीमारी हो चुकी है या फिर भविष्य में होने वाली है। तो हर एक प्रकार की जो लाइन बनती हैं उनका कुछ न कुछ मतलब है। और अगर यही जो नाखूनों पर लाइन बनी है अगर एक काली हो जाती है, भूरी हो जाती है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि मेलेनोमा कैंसर की संभावना हो सकती है, यानी आपको निकट भविष्य में कैंसर होने की संभावना है। तो यहाँ पे जो भी इंडिकेशन बताए गए हैं वो शरीर में केवल इंडिकेटर का काम करते हैं। शरीर के किसी भाग में होने वाले परिवर्तन को नज़र नज़रअंदाज ना करें, उसको ध्यान दें और कोशिश करें कि वो जो चेंज हो रहा है शरीर में वो ठीक हो जाए, अन्यथा भविष्य में कई और दूसरी बीमारियां कॉम्प्लिकेटेड रूप में सामने आती हैं। तो इसी तरीके के और वीडियो पाने के लिए, हमसे जुड़ने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, फ्रेंड्स को भी शेयर करें। आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू.